अदालत में संजे रोय के फूट फूट करोने से हर कोई सक्ते में हैं क्यूं संजे रोय फूट फूट करोया अदालत में हम आपको बताएंगे लेकिन उससे पहले आपको बता दे जो बड़ी अपडेट है इस मामले में साथ आरोपियों का पॉलिग्राफ टेस्ट कराया गया जिसमें मुख्य आरोपी संजे रॉय, पूर प्रिंसिपल संदीब घोष, इसके अलावा उस रात, याने की जिस रात क्राइम हुआ, उस रात अस्पताल में जो ट्रेनी डॉक्टर मौजूर रहे, चार ट्रेनी डॉक्टर और साथ ही एक वॉलेंटर, साथ लोगों का डाफ टेस्ट, जेल में ही कराया गया, जहां वो 14 दिनों की नियाएक खिरासत में हैं, उस से पहले आपको बता दे कि अदालत में हर कोई संद रहे गया, जो संजे रॉय ने फूट पूट कर कहा, कि वो बेगुना है, वो बेकसूर है, निर्दोश है, और इसलिए चाहता है कि इस मामले में जो भी जाच सीडिया को करानी हो, वो कराये, ताकि असली आरोपी, असली गुरहगार सामने आ पाये, संजे रॉय फूट पूट कर अदालत में कहता है, कि वो बेकसूर है, उसने कुछ नहीं किया, और तभी वो हर तरह की जाच का हिमायती है, हर तरह की असली आरोपी है, बोस्त सामने आए, इससे पहले आपको बता दे कि न्यूज एटीन की टीम ने संजे रॉय के दोस्तों से भी बातचीत की, उन दोस्तों ने इस बातचीत में बताए कि संजे रॉय अपनी प्रवरती सही आप्राधिक किस्म का है, वो अक्सर ही लोगों से पैसे लिया करता था और उन्हें पैसों को वापस नहीं रोटाया करता था, इसके अलावा अपने आसपास रहने वाली महिलाओं के साथ भी उसका वेवहार सही रही था, गाली गलोश देना, उनके साथ मारपटाई करना, छेड़ खानी करना, ये उसकी आदतों में शुमार था, आरजी कर मेडिकल कॉलेज में वो वॉलेंटियर के तौर पर काम करता था, लेकिन हर कोई ये जानता था, इस बात से वाकिव था कि वो पूर प्रिंसिपल संदीब घोश के बेहत करीबी में से एक है, संदीब घोश के बाउंसर के तौर पर भी लोगों के बीच उसकी पहचान थी, संदीब घोश की बुविका भी इस मामले में शुरू सही संदिक्द रही है, इस पूरे मामले को लेकर टिपड़ी सुप्रीम कोट ने भी की, सरवोच अबालत ने भी की, जिस तरह से इस पूरे मामले को लेकर एफ आई आर दर्ज की गई, जान शुरू की है कि आप दूद का दूद और पानी का पानी हो जाएगा, यह साफ हो जाएगा कि कौन जूट बोल रहा है, कौन सच बोल रहा है, आपके मन में ये बात होगी कि पॉलिग्राफ टेस्ट होता क्या है, पॉलिग्राफ टेस्ट दरसल जूट पकड़ने वाली मशीन के जरिए क अक्सर बड़े मामलों में आरोप्यों के मुह से सच उगलवाने के लिए ये टेस्ट किया जाता है अब आरजिकर मेडिकल कॉलेज में जो ट्रेनी डॉक्टर के साथ उस दरंदगी हुई उस दरंदगी को लेकर जो जाच है वो अब पूरी उमीद इस पॉलिग्राफ टेस्ट पर ही टिक गई है देखना होगा कि सच कब तक सामने आता है और जो पूरा देश देश की महिला इंसाफ मांग रही है उस ट्रेनी डॉक्टर के लिए वो इंसाफ कब तक मिल पाता है